हेलो फ्रेंट्स इस वीडियो में जानेंगे घरेलू बस्तुओं के नामों के इंगलिस क्या होती है जैसे जाडू, खुड़ादान, पुर्सी, मेच, ताला, छाता, आदिन सभी की इंगलिस क्या होती है तो चलिए फ्रेंट वीडियो को सुरू करते हैं जाडू, जाडू को इंगलिस में ब्रून कहते हैं खुड़ादान, कुड़ादान को इंगलिस में डस्ट बीन कहते हैं साबुन्दानी, साबुन्दानी को इंगलिस में सोप डिस कहते हैं बाल्टी, बाल्टी को इंगलिस में बकेट कहते हैं कुर्सी को इंग्लिस में चेयर कहते हैं मेच को इंग्लिस में टेवल कहते हैं अलमारी को इंग्लिस में कबर्ड कहते हैं टोकरी को इंग्लिस में बास्केट कहते हैं ताला को इंग्लिस में लॉक कहते हैं चावी को इंग्लिस में की कहते हैं इस्तिरी या प्रेस को इंगलिस में आईरन कहते हैं तराजू को इंगलिस में बैलेंस या स्केल्स कहते हैं चाकू को इंगलिस में नाइफ कहते हैं कीप को इंगलिस में फ़नल कहते हैं छड़ी को इंगलिस में इस्टिक कहते हैं पंखा, पंखा को इंगलिस में फैन कहते हैं तार, तार को इंगलिस में वाइर कहते हैं कैची, कैची को इंगलिस में सीजर्ज कहते हैं रस्सी, रस्सी को इंगलिस में रोप कहते हैं छाता, छाता को इंगलिस में अम्रेला कहते हैं कंघा, कंघा को English में कौम कहते हैं सीसा, सीसा या आइना को English में मिरर कहते हैं चूला, चूला को English में स्टोप कहते हैं गैस चूला, गैस चूला को गैस स्टोप कहते हैं और बिजली चूला को इलेक्ट्रिक स्टोप कहते हैं इधन, इधन को English में फ्यूल कहते हैं अगरबत्ती, अगरबत्ती को इंगलिस में incense, stick कहते हैं मुमबत्ती, मुमबत्ती को इंगलिस में candle कहते हैं माचिस, माचिस को इंगलिस में match box कहते हैं गिलास, गिलास को इंगलिस में tumbler कहते हैं थाली, थाली को इंगलिस में plate कहते हैं चम्मच, चम्मच को इंगलिज में इस्पून कहते हैं चिम्टा, चिम्टा को इंगलिज में टॉंग्स कहते हैं धक्कन, धक्कन को इंगलिज में लीड कहते हैं मत्का, मत्का को इंगलिज में पिचर कहते हैं तकिया, तकिया को इंगलिज में पीलो कहते हैं रजाई, रजाई को इंगलिस में quilt कहते हैं, चादर, चादर को इंगलिस में bed seat कहते हैं, कंबल, कंबल को इंगलिस में blanket कहते हैं, बिस्तर, बिस्तर को इंगलिस में bed कहते हैं, चटाई, चटाई को इंगलिस में mat कहते हैं, पायदान, पायदान को इंगलिस में foot board या door mat कहते है Hathora Coinlish में Hammer कहते है Pench Issus Coinglish में Screwdriver कहते है Next Kulhari Coinlish में X कहते है आरी, आरी को इंगलिस में सौ कहते हैं चूड़ी, चूड़ी को इंगलिस में बैंगल कहते हैं कंगन, कंगन को इंगलिस में ब्रैसलेट कहते हैं अंगुठी, अंगुठी को इंगलिस में रिंग कहते हैं माला, माला को इंगलिस में गारलंड कहते हैं नेक्स्ट, हार, हार को इंगलिस में नेकलेस कहते हैं, नेक्स्ट, नथुनी, नथुनी को इंगलिस में नोज रिंग कहते हैं, नेक्स्ट, पायल, पायल को इंगलिस में एंकलेट कहते हैं, जुमका, जुमका को इंगलिस में ये रिंग कहते हैं, नेक्स्ट, वीडियो को